जैसे यह राम आपसे एक बात करने थी बात यह है कि आप लोग अगर टेंट वाला इस वीडियो को देख रहे हो तो पूरा अंतर तक देखिएगा जिससे मैं आज आपको कुछ बताने वाला हूँ जिससे आपकी भी पैसे बज सकती है बात करता हूँ सर पर थाम आप हमारे ब लाइट खरता है और फिर से देखो यह हमारी खराब हो चुकी है यह जो 15-15-16 जो लाइट आपको हमारे सामने दिखाई दिखाई दे रहा है यह 15 के 15 पीस इसी साल की लाइट खर दी हुई है और बेसिक यह जदह तर आपका टेंट वाला लोग इस तरह का लाइट खरीता है तो आखिर कार आप लोग क्यों ऐसा light खरीते हो कि जिसके करण से आपको बार-बार की इस तरह की adapter इसके मतलब यह light repair करवानी पड़ती है जिसके मतलब 1012 लोग ऐसे होते हैं जो कि पैसे बचाने के चकर में कुछ गलत product ले लेते हैं इसके करण से उनकी light बार-बार खराब होती रहती है बात करूँ इसका तो इसमें आपको कुछ अलग तरह के adapter लगाए रहते हैं सर पर्थम तो मैं थोड़ी से आपको जनकारी के रूप में यह बता दू कि इसमें यह 200 वाट मतलब 240 वाट की जो adapter दिखाए जो light आपको दिखाए दे रहा है इसमें आपको इस तरह के 4-4 adapter लगी रहते हैं जो कि बहुत ही घटिया adapter होती है इस adapter के बात करूँ तो हाला कि इसमें लिखती है 50 वाट की एक adapter लेकिन यह इतनी घटिया होती है जितना हम बता भी नहीं सकते आप इसका output और यह सब देख सकते हैं इसका कितना घटिया होता है जिसके करण से यहीं adapter आपका इसमें लगा रहता है बात करूँ 240 वाट का तो 240 वाट में आपको 4 adapter लगाये मने देखने को मिल जाती है और इसमें 100 वाट में आपका only one two adapter देखने को मिल जाती है 58 रुपे की एक adapter पड़ती है अब इसी से आप अनमान कर सकते हूँ कि 4 adapter एक में लगी है तो फिर आप अनमान कर सकते हूँ कि कितने की एक light की cost कितने की हो सकती है बात करूँ चलो दिखा देता हूँ मेरे पास देखो 50 वाट की हापने decks पे लगाये हुए है जिसके करण से इसको protection proper मिलती रहती है और ये बार-बार dead नहीं होता है इसका output वगरा जो भी हो सब term condition आप पड़ सकते हो 45 से 50 वाट में इस adapter का आप यूज कर सकते हो जो कि काफी बहतरीन performance करता है light अगर आप को यूज करनी है लेकिन इसकी price के बात करो तो something 700 रुपे के आसपास आ जाती है तो 700 रुपे और 14 रुपे में सीधे की दूगने की अंतरे जिसके करण से ये light आपकी बार-बार खराब होती रहती है जहां तक बात करो जैसे मैं performance के बारे में ही बताया तो ये इसी साल का light है और देख सकते हो आपकी पूरी की पूरी light डेड़ हो चुकी है SMD की बात करो तो SMD भी उसी quality से दी जाती है जिस quality के आपके पैसे invest करते हो तो भाई साब 700 के पीछे ना पड़ो और light वैसा select करो जो कि आपके लिए better होगा जहां तक ही आपका 240 watt उतना रोशनी नहीं दे पाएगा only one हमारा 50 watt जितना रोशनी दे देगा उतना आपका 240 watt नहीं दे पाएगा reason यह है कि इसमें लगाई रहती है कुछ इस तरह कि घटिया adapter जिसके करण से आपकी light बार बार डेड होती रहती है तो मिर भाई अगर आप light खरिदने वाले हो अगर आप light लेने वाले हो तो please मैं यह रिक्वेंट करूँगा कि यह light आप का भी भी गलती से भी ना लें होगा कि इस तरह कि आप light ना ही लो तो ज्यादा वेटर होगा चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में